नमस्कार प्यारे बच्चों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यूपी बोर्ड 2023 के रिजल्ट के बारे में, चाहे आपका टेंथ का रिजल्ट हो या ट्वेल्थ का रिजल्ट हो, तो दोनों के बारे में अपडेट आ चुकी है। ऑफिशियली अनाउंस हो चुका है कि कब आपका रिजल्ट डिक्लेयर होगा, तो इसके बारे में एकदम ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन आप सभी को मिलने वाली है। साथ ही में मैं आप सभी को बता दूं कि आप फ्यूचर में गवर्नमेंट जॉब की तैयारी निश्चित तौर पर करेंगे ही करेंगे, तो आप हमारे चैनल को आज ही सब्सक्राइब करके रखें ताकि फ्यूचर में गवर्नमेंट जॉब से आने वाली अपडेट आपको रेगुलर सबसे पहले मिल पाए और आपकी तैयारी काफी इजी हो पाए। तो अब यहाँ पे आपकी डेट के बारे में बात कर लेते हैं कि कौन सी डेट को आपका रिजल्ट आएगा, कितने बजे आपका रिजल्ट आएगा और कहाँ से आप अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। इसके बाद कुछ जरूरी चीजें और होंगी जो कि आपको जरूर सुननी चाहिए, तो प्लीज आप इस वीडियो को लास्ट तक ध्यान से जरूर देखिएगा। तो सबसे पहले तो यहाँ पे मैं आपकी जो डेट है वो क्लियर कर देना चाहता हूँ कि यहाँ पे आप देखेंगे कार्यालय सचिव माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश प्रयागराज की तरफ से ये विज्ञप्ति सार्वजनिक सूचना जो है जारी की गई है। सर्वसाधारण को सूचित किया जाता है कि वर्ष 2023 की हाई स्कूल एवं इंटरमीडिएट परीक्षा का परीक्षा फल दिनांक 25 अप्रैल 2023 को अपराह्न डेढ़ बजे माध्यमिक शिक्षा परिषद मुख्यालय प्रयागराज से घोषित किया जाएगा। परीक्षा फल को माध्यमिक शिक्षा परिषद की वेबसाइट upmsp.edu.in तथा एनआईसी की वेबसाइट upresults.nic.in पर देखा जा सकता है। सचिव माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश प्रयागराज इनकी तरफ से इंफॉर्मेशन दी गई है। 24/4/2023 को इस नोटिस को जारी किया गया है, यानी कि कुछ समय पहले ही हाल ही में इसकी जानकारी दी गई है। इससे पहले आप सभी को बता दें कि ऑफिशियल तौर पे यानी कि आधिकारिक तौर पे इसके संबंध में कोई भी सूचना प्रोवाइड नहीं कराई गई थी। मुश्किल से लगभग दो से तीन या चार घंटे पहले इस सूचना को सार्वजनिक तौर पे जारी किया गया है और क्लियर किया गया है कि आपका रिजल्ट इस तिथि को जारी कर दिया जाएगा। और मात्र ये केवल एक दिन पहले ये सूचना सार्वजनिक तौर पर जारी की गई है, जबकि अन्य बार काफी समय पहले ये शायद पता चल जाता था। इसके अलावा यहाँ पे अगर आपको एक परसेंट भी डाउट है तो आपका डाउट क्लियर करने के लिए आप यहाँ पे देखेंगे तो आपकी जो वेबसाइट है वो UP results dot N I C dot in वाली वेबसाइट है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो इस वाली वेबसाइट पे भी अपडेट कर दिया गया है UP board intermediate class twelfth examination 23 result likely to be published on twenty fifth April 23 एक बज के तीस मिनट पे। साथ ही में यहाँ पे UP board high school class tenth examination 23 result likely to be publish on twenty fifth April 23। तो ये यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे इस वेबसाइट पे भी ये अपडेट कर दिया गया है। तो कल डेढ़ बजे आप अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं, दोनों का टेंथ और ट्वेल्थ का रिजल्ट एक साथ जारी किया जाएगा। तो दोनों ही बच्चे यहाँ पे अपना रोल नंबर डाल के चेक कर सकते हैं। साथ ही में दो सर्वर लिंक भी यहाँ पे आपको दी गई है कि इनकेस अगर यहाँ पे ये सर्वर काम नहीं करता है तो सर्वर लिंक वन दी गई है और सर्वर लिंक टू आपको दी गई है। तो यहाँ दोनों से आप अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। वैसे हम कोशिश करेंगे कि लाइव आप सभी का जो रिजल्ट है वो आपको चेक करवा दें, जिसमें केवल आप अपना रोल नंबर बताएंगे तो आपका जो रिजल्ट होगा आपकी स्क्रीन पे होगा, आप उसका फोटो या इमेज कुछ भी ले सकते हैं जिससे कि आपको क्लियर हो जाएगा।
तो इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, क्योंकि अगर इससे पहले भी रिजल्ट आता है तो आपको उसकी अपडेट निश्चित तौर पे मिल जाएगी। इसके अलावा यहाँ पे जो मैं बात करने वाला था वो करने वाला था कि आप सभी को बता दें कि कल आपका रिजल्ट जब डिक्लेयर हो जाएगा तो बहुत सारे बच्चों के साथ ये प्रॉब्लम रहेगी कि किसी बच्चे की 60% आएगी और किसी बच्चे की 90% आएगी। ऐसे में बहुत सारे बच्चे डिमोटिवेट हो जाते हैं कि हमारी कम परसेंटेज आई है। तो देखिए मैं आपको क्लियर कर दूं कि वो जमाना गया कि जब ज़्यादा परसेंटेज वालों को ज़्यादा प्राथमिकताएं दी जाती थी। अब ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि अब जो पूरा खेल है वो आपकी योग्यता आप सामने बैठ के निर्धारित करते हैं। कोई भी मार्कशीट या कोई भी एक पेपर का टुकड़ा ये डिसाइड नहीं कर सकता कि आप कितने काबिल हैं। आप अपने आसपास भी आपको बहुत सारे एग्जाम्पल देखने के लिए मिल जाएंगे जिनके बहुत कम परसेंटेज थे वो आज अच्छे खासे मुकाम पे हैं और अपनी लाइफ में सक्सेस हुए हैं। जरूरी नहीं है कि ज़्यादा परसेंटेज वाला कैंडिडेट ही सक्सेस होगा, कहीं ना कहीं हो सकता है कि थोड़े बहुत चांसेस हों, लेकिन 100% ऐसा नहीं कहा जा सकता। कहीं कहीं उसे प्राथमिकताएं मिल सकती हैं, लेकिन जिंदगी की हर जगह पे उन्हें प्राथमिकताएं नहीं मिलती। तो आपको ऐसा बिल्कुल नहीं सोचना है कि आपकी कम परसेंटेज है या ज़्यादा परसेंटेज है। आप सिर्फ अपनी ज़िंदगी में आगे कैसे बढ़ते हैं, उन चीज़ों को कैसे और ज़्यादा अच्छा बनाते हैं, ये आपके ऊपर ही निर्भर करेगा। तो इस परसेंटेज की कोई खास वैल्यू आपको देखने के लिए नहीं मिलेगी। तो अगर ज़िंदगी में आगे बढ़ना है तो जो भी अभी आपके पास है उससे आगे बढ़ें। और साथ ही में कुछ बच्चे ऐसे भी होंगे जो कि इस बार अपनी परीक्षा में सफल नहीं हो पाएंगे, तो ऐसे कैंडिडेट को मैं कहना चाहूँगा, बहुत सारे बच्चे ये समझ लेते हैं कि अब ज़िंदगी में कुछ बचा नहीं है, तो मैं आप सभी को बता दूं कि ये केवल सफलता और असफलता की शुरुआत है जो आपने अभी देखना शुरू किया है। आगे जब जैसे जैसे आप बढ़ेंगे तो वहां पे कहीं आपको सफलता मिलेगी, कहीं असफलता मिलेगी। सक्सेस और अनसक्सेस, इस तरीके से सक्सेस और फेलियर आपके दोनों साथ साथ चलते रहते हैं, कभी आपको फेलियर और कभी सक्सेस। तो इस तरीके से ये दोनों चीजें आपको देखने के लिए मिलेंगी। जरूरी नहीं है कि जिस बच्चे ने आपसे पहले टेंथ को पास कर लिया वो आपसे ज्यादा सफल रहे, हो सकता है कि आप एक साल बाद टेंथ पास करके उससे ज्यादा सफल बन जाएं। तो ये बहुत सारी चीजें होती हैं, तो इसलिए डिमोटिवेट ना होके जो भी है उसमें सुधार करें, आपने जो गलतियां की हैं उनमें सुधार करें ताकि भविष्य में ऐसा आपके साथ ना हो। तो उम्मीद करता हूं कि कल आप सभी का रिजल्ट बहुत ही बढ़िया आएगा और जो भी आपने जितनी भी मेहनत की है उसका परिणाम आपको रिजल्ट में देखने के लिए मिलेगा। तो आप सभी को हमारी साइड से वेरी बेस्ट ऑफ लक, आप सभी का रिजल्ट अच्छा जाए और सभी लोग कनेक्टेड रहिएगा। आप सभी को लाइव भी बताया जाएगा और फ्यूचर में आपको गवर्नमेंट जॉब की अपडेट भी हमारे चैनल के माध्यम से मिलती रहेंगी, तो चैनल को आप सब्सक्राइब करके भी रख सकते हैं। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तो थैंक you for watching. जय हिंद, जय भारत।